प्रस्तूत है क्रिशी एवं किसान का लियान मुंत्राले दोरा प्रायजुत कारिकरम किसान की बात अमारा हर किसान की आंबनी दुगनी एसी नहीं नहीं तरकीवे अब हमको है चुने इस कारिकरम की प्रायुजक है क्रिशी एवं किसान का लियान मंत्राले भारत सरकार नमस्कार स्वागत है आप सभी का गर्मी हो या कोई भी मौसम कहीं न कहीं हमारे जलवायू समिकरनों से जुड़ा होता है और जब ये जलवायू समिकरन इधर उदर होते हैं कोई भी ठहराव इनमें आता है कहीं भी अवसाद इनमें महसूस किया जा रहा होता है तो समूछा जो तंत्र है, खास्तोर से जिस कारेकरम की हम यहाँ बात कर रहे होते हैं, जिन लोगों को हम यहाँ प्रतिनेत्ट वो दे रहे होते हैं, उन तक सही समय पर सही सूचना पहुँचना बहुत ज़रूरी है रजज़ जी क्या हुआ एक बार पिछली बार पिछले साल स्वतंता दिवस के अवसर पर ओनलाइन एक बच्चे की कविता सुनने का मुझे अवसर में उसने क्या सुनाई कविता रिस्पेक्टिड मैम, मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी, मेरे प्यारे देश की खातिर आप भी दो थोड़ी कुर्बानी ताकि मिलती रहे हमें सुरक्षित धर्ती, सच हवा और साफ पानी वो कुर्बानी बच्चा हमसे क्या मांग रहा है, कि क्या हम अपने देश के लिए इस धर्ती के लिए कर सकते हैं, ये जो गर्मी लगातार बढ़ रही है, ये चिंता का कारण भी है, और चिंतन का कारण भी है पूरे विश्व के लिए, कि कैसे इस बढ़ते हुए तापमान को कम किया जा सके, कैसे हम अपने पर्यावरन के संतुलन को बनाये रखें, ताकि हमारा जो विकास हो, वो निरंतर हो और स्थाई विकास हो, हमें खादे शुरक्षा चाहिए, जनसंख्या बढ़ रही है खादे शुरक्षा तभी संभव है सतत और स्थाई आपने जो तीन components बोले सुरक्षित धर्ती, स्वच हवा और साफ पानी ये स्वस्थ खेती के लिए भी जरूरी है एक सुचारू रूप से चलने वाले जीवन के लिए भी बहुत जरूरी है और एक अच्छी बहतरीन संकलपना के लिए जरूरी है जब हम देश को एक नियमित और एक सशक्त अर्थववस्था बनाने की तरफ अग्रसर हो बहराल किसान की बात के आज के संसकरण में आप सभी का स्वागत करते हैं मैं हूँ रजत और मेरे साथ हैं नीलम स्वागत हैं नीलम जी जी हम देखे अपने नाम पे बाद में आये हैं और पहले हमने बाते की हैं पहले बाते की हैं क्योंकि बात है ही इतनी चिंतनी है इतनी गंभीर के किसी भी विशा से पहले इनका जिक्र होना आज जन्मानस के बीच बहुत ज़रूरी है इसलिए आज शायद हमने इसे एक विशय के रूप में चुनाये, एक नियमित विशय के रूप में चुनाये और आदे घंटे के लगवग अपने इस कारिक्रम में हम यही बात करने जा रहे हैं तो विशे है, जो कि अगर आप चाते हैं कि हमारी धर्ती बची रहे, हम सब आगे चल कर हमारे बच्चे, हमारे सारे परिवार अच्छे से खुशिया मनाते रहें, इसके लिए हमारे परियावरन को और हमारी धर्ती को बहुत-बहुत सुरक्षित रखना पड़ेगा. बिल्कुल सही बात है डॉक्टर भाटिया देखे हम दूसरे ग्रहों की तो तलाश कर रहे हैं जो ग्रह हमारे पास है उसकी सार संभाल हमारे लिए कितनी जरूरी है और हम आगे आने वाली पीड़ी को उसे किस तरह से बता रहे हैं ये भी बहुत जरूरी है और जैसे कि आपन प्रतन में क्या प्रभाव पड़ता है यह हमारा जो विशे है और विशे शग्य हैं डॉक्टर आती भाटिया और आप श्रोता अगर इस विशे से संबंधित कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 23421081 23421081 और दिल्ली के बाहर से जो श्रोता हमें फोन करें वो दिल्ली का कोड जरूर लगा है शूने एक एक जिस कर्तवे के साथ भी हम जुड़े हैं जो भी काम हम करते हैं पूरी जिम्मेदारी के साथ तो करें ही साथ में धर्ती के लिए प्रिथवी के लिए जो हमारी जिम्मेदारें सुनिश्चित हुई हैं उनका भी सही तरीके से सुनियोजुद तरीके से पालून करते रहें और इसी शिंखला में आज हमारा भी कारिक्रम आगे बढ़ रहा है टॉक साब आपका एक बार फिर से स्वागत करते हुए इससे पहले के अगले श्रोता हम तक जुड़ें सबसे आधार बूत सवाल आज के टॉपिक से रही है और कैसे इनकी पहचान हो हरिद ग्रह गैसे जिनकों की ऑल्सों ग्रीन हाउस कहते हैं यह ऐसी गैसे हैं जो की हमारे धरती से उतसर्जन होता है क्रिशी छेत्र भी इसके लिए 14 प्रतिशत तक उतरदाई है पूरे भारत की जितनी ग्रीन हाउस गैसे इसमें से प्रतिशन हैं जब हम जल भरकर धान की खेती करते हैं तो उससे मीथेन गैस का उतसर्जन होता है और जब हम उर्वरक जो है हमारा नाइट्रोजन उर्वरक जिसकी की मातरा अगर हम जितनी चाहिए हमें उससे अधिक मातरा में पौधे को और बहुत जादा जैसे की बाट- ना देके एक बारी में ज्यादा उर्वरक लगाएं तो उससे नाइट्रोस ऑकसाइड जैसी ग्रीन हाउस गैस हरिद गया ग्रैस निकलती है तो हमारे क्रिशी सेच से यह दो गैसे हैं जो की खेती करने से निकलती है तो यह बहुत जरूरी है कि हम अपनी खेती के प्रनाली में सुधार लाएं ताकि यह जो गैसे हैं इनका उत्सर्जन हम कम कर सेकें क्योंकि यह गैसे जैसे मैंने आपको बताया यह वायू को में आप जो कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग तापमान को बढ़ाती है ऐसा क्यों होता है क्योंकि जब यह उत्सर्जन होता है इनका तो यह एक वायूमंडल में एक परत्सी बन जाती है, इसलिए इसका नाम ग्रीन हाउस गैस है, हरिद ग्रै गैस है, क्योंकि जैसे जो आपके पूर्वी देश थे, जो ठंडे देश होते थे, वहाँ पे ग्रीन हाउस बनाये जाते थे, हमारे यहाँ भी सर्दियों में ग्रीन हाउस में खेती होती है, तापमान को बढ़ा के खेती होती है, तो ऐसे ही यह जो ग्रीन हाउस जो होते थे, तो उसमें खेती करने के लिए तापमान बढ़ाया जाता था, अब यह गैस हों की अगर जो मात्रा है, यह जैसे बढ़ जाती है, तो एक परत्सी बन जाती है, और इस प जैसे तापमान में वृद्धी होती है और इस तापमान में वृद्धी के कारण आप देख रहे हैं जलवायू परिवर्तन हो रहा है और क्या है जलवायू परिवर्तन सिरफ तापमान में वृद्धी नहीं है आपके जो बेमौसम बारिश आपके जो चक्रवर्ती तूफान ह बाढ़ है यह सब की जो चर्म घटनाय है इनकी जो मात्रा है जो मतलब इनकी फ्रिक्वेंसी है यह पहले से बहुत जादा बढ़गी है और आने वाले समय में अगर हमने यह हरित गय गैसों की सांदरता मात्रा को नियमित नहीं रखा तो हमें यही आगे चलके बस यही जलवा ही नहीं कर सकते आप देखे मार्च के महीने में जब गेहों की कटाई करने का समय आता है उस टाइम पर बेमासमी बारिश हो जाती है तो हमारी जो बिल्कुल बिगड़ जाता है तो इसलिए बहुत आविश्यक है कि हम इन गैसों का उत्सर्जन कम करें जैसे कि डॉक्टर सा कारण जो हमारे फल है उनमें मिठास की मात्रा कम हो गया लगभग दस प्रतिश्य तक और उनका आकार भी छोटा होता जा रहा है और फसल चक्र पूरा गड़ बढ़ा रहा है तो इसका जैसे जो आपने का हरित ग्रह ग्यासों का प्रभाव ये तो हुआ उत्सर्जन कि हमार धान की फसल में ज्यादा देर पानी रुकने से हो गया या नाइट रोजन की उर्वरकों की मात्रा के संतुलन से सही प्रबंधन से ये लेकिन उसका प्रभाव कैसे आने वाली क्रिशी पर पड़ेगा कैसे पड़ता है इसका प्रभाव ऐसे पड़ेगा जैसे की आपने टो हम कहते हैं कि ग्यों खाने से हमें प्रोटीन मिलता है इसमें नाइट्रोजन की कमी आ रही है हमारे ग्लोबल वार्बिंग जलवायू परिवरतन की वझज़से इससे प्रोटीन की मात्रा जो है उसमें कमी आ रही है आपके जो कीट है नए-एक और रोग ये जो आप सु लोग और कीट आ रहे हैं तो कि आपको खेती करने में उसकी वज़ा से आपकी पूरी पूरी फसल नश्ट हो सकती है और खाली खेती की बात नहीं है इवन जो पशू है पशू को अधिक तापमान में बहुत दिक्कत हो रही है आपके जो दूद का उत्पादन है उसमें भी कम कमी आएगी और जो नश्ट नसल की गायए भैसे हैं उनमें ज्यादा आएगी जो कि हमारी देसी गाये और भैसे उनमें थोड़ा सा फिर भी सक्षम हो है और ज सक्षम है आपके जलवाई नहीं जो ज्पेर यहाद दूद देती है उन उन पर ज्यादा असर होगा और जैसे गेहूं अब गेहूं के समय अगर एक डिगरी का तापमान भी बढ़ेगा तो उससे आपका चार से पांच मिलियन टन तक की आपकी पैदावार में कमी आ सकती है और ये सिमिलेशन मॉडलिंग से पाया गया है और इसके अलावा आप ये देखिए कि मतलब जो जल है आपको ज़्यादा सिचाई करनी पड़ेगी क्यूंकि तापमान बढ़ने से आपकी वाश्पी करन होगा तो आपको जो आपकी मृदा है वो सूखी हो जाएगी आपको जल्दी जल्दी उसमें सिचाई करनी पड़ेगी तो आपकी लागत भी ब अधान हो क्या कर रहे हैं हम लोग मतलब विज्ञान के स्तर पर रिसर्च के अनुसान धान किशिय विज्ञानिक और किसानों का कैसे ताल मेल हो इसमें तो जो भारत सरकार द्वारा जो कई-कई प्रोजेक्ट चलाय जा रहे हैं जिसमें से एक बड़ा क्लाइमेट कर रहे हैं उसको निक्रा प्रोजेक्ट है जो कि इसी पर कारे कर रहा है उसमें कई तरह की इसी तरह की शोद किये जा रहे हैं नई-नई किसमे बनाई जा रहे हैं और एक किसम नहीं होगी हर एरिया के हिसाब से उसकी जो वहां क्या वायू मंडल को देखते हुए उसके हिसा को सेयन शक्ति होती है जब बारिश ना भी हो तब भी वो थोड़ा सा मतलब आपके कम पानी में भी अच्छी चल सकती है इसके इलावा जैसे कि आपको सनरक्षन क्रिशी करनी है जिसको कंजर्वेशन अगरिकल्चर कहते हैं उसमें ये जो आप जो है जो आपके पुरानी फसल का जो भूसा है उसको आप 30 प्रतिशेत तक उसको अगर आप अपने खेत में छोड़ते हैं तो ना ही इससे जैविक कार्बन बढ़ता है बड़ नमी बनी रहती है तो आपकी जो सिचा आपको लेबर भी उसमें कम लगेगी तो इससे आपका जो दो दो तरफ से फाइदा रहेगा और इसके इलावा आप क्या कर सकते हैं कि जो जैसे टपकदार सिचाई है फवारा सिचाई है जिससे की पानी की मतलब बचत हो सकती है तो जलवाईयो परवरतन तो होएगा ही आगे चलके लेकिन आप उसके अंदर क्या कर सकते हैं कि अगर आप पानी की बचाव करना चाहते हैं तो आप फवारा सिचाई टपकदा तो इन सब चीजों का भरपूर उपयोग करें आप जो नाइट्रोजन औरवरक है इसका इस्तमाल जो है जैसे की बड़े चोटे-चोटे सादन है जो की 100 रुपे में आपको मिलता है जैसे लीफ कलर चाट है आपको पत्ती का रंग देखना है और उसके साब से देखना है कि न आप क्या है आपकी उर्वरक में भी बचत होगी आपका खर्चा भी कम होगा और आपके वायू मंडल पे जो इसके बुरे असर है वो भी आप कम पर बैंग दोक्साब बड़ा तरकों पर जाते रहने वाला ये विशह है एक तरक के साथ दूसरा तरक नए नई जिग्यासा नया सवाल काफी जयन में हैं अभी भी जिस पर हम बात कर सकते हैं और मैं अपने शोता मित्रों को भी बता दूँ कि आज क्रिशी जनेत हरित कैसे हैं और जलवायू परिवरतन विशह पर हम बात कर रहे हैं डॉक्टर आर्ती भाटी हमारे साथ हैं और आप हमें सीधे कॉल कर सकते हैं हमारे टेलिफोन नमबर पर 2342-1081 पर जिसमें आपको जरूरत पड़ेगी अगर आप दिली से बाहर केश्ट होता हैं तो शुन्य एक दिली का स्टीडी कोड लगाने की लेकिन कारेकरम को थोड़ा सा बीच में रोकनी रहा हूं एक और दिशा में मोरने की कर रहे हैं कलस्तर आधारित व्यवसाइक संगठनों का राष्टे सम्मेलन अभी हुआ और इस पर हमारे पास एक रेडियो रिपोर्ट भी है जो हम चाहेंगे कि आप सुने और देखें समझें कि क्या कलस्तर आधारित व्यवसाइक संगठनों पर हमारे सरकार के पास हमारे स अंस्थागत धाचे में क्या-क्या खास है उनके पिटारे में आईए सुनते हैं गैलाश चोधरी लगुकृषक कृषी व्यापार संखी प्रभन्य देशक स्रीमती नील कमल दरवारी केंदरिय कृषी एवं किसान कल्याण मंत्राले में अतरिक्त सचेव स्री अविलक्ष्य लेखी सयुक्त सचेब स्रीमती विजय लक्षमी, नावाट के चैर्मेन स्री जी एम चिंताला, ICAR, NCDC, Nafed, SFC सहित और कई कम्पिनियों के अधिकारियों, कर्मचारियों सहित, देश के विभिन भागों से आए, CBBO के प्रतिनिधी मौजूद थे. इस अवसर पर क्रशी वं किसान कल्याण मंत्राले में अतरिक्त सचेब स्री अविलक्ष लेखी ने वन डिस्टिक, वन प्रोड़क्ट के बारे में जानकरी देते हुए कहा. उठाया और देखा कि इसमें अलग तरह की राइस की प्रजातियां या इसमें fruits and vegetables जो चुने गए हैं या और भी कोई चीजें चुने गए हैं उनको हम FPO's के साथ जोडें तो सर उसको हमें reality बनाना है वो CBBO ही करेंगे यहां से बैठके वो चीज नहीं हो सकती तो यह भी मेरी आपसे request है ODOP scheme उसका केवल हम उलेक scheme में कर दें उससे नहीं बात बनेगी आज के दिन हर DM collector को जागरता है कि ODOP की एक lust field में उपलब्ध है और वो बहुत काम आ सकती है CBBO के नए तरह के प्योग करने के लिए उन किसम की प्रिजातियों के बारे में नौर्थीस्ट में मंत्राले ने सर दस पारां ऐसे चुने है फल जो एक्जॉर्टिंग है कीवी है अवकाडो है उसी तरह से इंडिजनस भी चुने है सर अनोला है आमला है जामुन है अब वो भी लिस्ट सारी सब डिस्टिक्स में दी गई है तो CBBO को जागरोक रहना और राज्य सरकारों को भी हम निरंतर वरक्शाप्स करके प्रेडित करते हैं देखिए आप भी मॉनिटर कीजिए CBBO का काम लेकिन सर जब तक गाओं किसान के पास जाकर के CBBO काम नहीं करेंगे अपने कॉर्परेट कल्चर के बाहर तब तक वो रिजल्ट नहीं आएगा जिस पिछले कई समय से यह चर्चा हो रही थी कई बार एप्पियों की विशे को लेकर जब मिटिंग होती थी तो यह बात आती थी कि CBBO के साथ में बैठना है और CBBO की भी कुछ समश्या है और कुछ एप्पियों की समश्या है उनका समाधान करते हुए हमें आगे बढ़ना है औ और इसी को लेकर आज यहां पर हम सब उपस्तित हुए हैं जैसा कि हम सब जानते हैं प्रदानमंत्री मानिय नरंदर मोधी जी ने जब इस स्कीम को प्रारम किया था तो समय एक लक्षे भी दिया और एक अपिक्षा भी की कि हम उस लक्षे को समय पर पूरा करें और उसको इ अपियों ने बहुत अच्छा काम किया है और जिसका परिणाम यह है कि सी भी भी ने उनकी पूरी मोनिटरिंग की और उनको जो तारगेट दिये मार्केट से लिंक करना एग्री कल्चर के अंदर उनको जानकरी देना इन सारे विश्यों को लेकर जब किया और सदेश्यों को किस तरह से जोड़ा जाए इसके उपर काम किया तो सदेश्य भी बने लेकिन मुझे लगता है कि अभी भी हम बहुत पीछे हैं कुछ एप्पियों हैं जिनके अभी जो लक्ष तार्गेट था सदेश्य जो बनाने थे कि 300 सदेश्य कम से कम हो अभी तक जो 300 सदेश्य भी ऐसे क सके हैं कुछ ऐसे एप्पियों हैं जिनके 300 बन गए तो फिर उनके बाद में उनसी बीबियों ने उनको इतीसरी कर ली कि अब तो 300 हमारे बन गए 300 तक का लक्ष नहीं है मैं आप से कहना चाहता हूं कि 300 का तार्गेट किस ने दिया कि 300 तक ही आप कर सकते हैं या 400 या 500 तक कर सकते हैं एक ब्लॉक के अंदर कितने किशान होते हैं क्यों नहीं हमारे एप्पियों के प्रती किसानों का इतना रुजान हो जाए कि हर किसान चाहे कि मैं इस एप्पियों से जुड़ूगा और किसान लाब चाहता है यह हम सब जानते हैं हमारे लक्ष में भी यह हैं हम सब क कि किसान को लाब पहुंचा ना और किसान को जब लाब पहुंचेगा तो किसान अपने साथ क्यों नहीं जुडेगा मैं तो यह कहना चाहता हूं कि 15,000-10,000 किसान के एक FPO के साथ में जुडेगा 10,000 FPO के निर्माड योजना के तहत CBBO के राष्टी सम्वेलन में केंद्रिक रिश्य एवं किसान कल्यान मंत्री स्री नरेंद्र सिंग तोमर ने अपने वक्त अबे में कहा आज के इस मौके पर मैं मंत्राले की ओर से आप सब कहरते से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं बहुत-बहुत अविनंदन करता हूं FPO एक किसानों का संगठन है अगर हमारे दिमाग में कॉर्परेट का कीड़ा घुज गया तो फिर प्रोडक्ट भी होगा ब्यापार भी होगा लेकिन किसान की माली आलत नहीं सुदरेगी तो पहले तो CBO के दिमाग में ये स्प्रश्चता होनी चाहिए कि आप किसी कंपनी का काम नहीं कर रहे हो किसान जो आज तकलीप में है उस किसान को एकतरित करके इसलिए जब 300 मेंबर 500 मेंबर दस अजार एपई के बात आती है तो सवभविक रूप से सवाल दस अजार का नहीं है। सरकार इसको कले एक लाग भी कर सकती है। लेकिन पहले हम दस अजार तो करें। 10,000 का कैसा परड़ाम आता है, उसके बाद ही सरकार आगे बढ़ सकती है, कोई यहां पर पूर्ण ब्राम लग गया है, ऐसी इस्तिती नहीं है, योजना पर 6,865 करोड रुपया खर्च करने वाले हैं, और अभी सिर्फ 14 करोड रुपया पूंजी लोगों के खाते में डालने क सुरुआत हुई है, फरवरी 20 में एनाउंस हुआ था और आज हम अपरेल 22 में बैठें, एक साल बाकी काम को लगा होगा, लेकिन लगवग सीबियो का चैन होने के बाद भी एक वर्स पूरा वितीत हो गया है, तो इस दरश्टी से भी हम लोगों को सोचना चाहिए, किसानों के खेत में आपके मार्गदर्संद से, आपके हससेप से, आपके ग्यान से, आपकी तकनीक से, आपके विप्ड़न की विसेसकेता से, किसान जब चूड़ेगा, तो अच्छी खेती कर पाएगा, अच्छी खेती करेगा, तो अच्छा उत्पादन होगा, उत्पादन की गु तो आपकी कोशिस ये रहनी चाहिए कि उसको अच्छा बाजार मिले इस महत को ध्यान में रखते हुए सीबियों को अपनी भूमिका का निर्वा करना चाहिए मुझे आसा है कि आप सब कुछ जिस अपेक्षा के साथ हमारी 13 किरियानवन एजेंसियों ने अपने साथ संबन जो अपेक्षा और किसान की आवशक्ता इस बीच की जो दूरी है उसको सीबियों पार्टने में सफल होगा बहुत बहुत धन्यवाद इसके साथ ही क्रिशी एवं किसान कल्यान विभाग द्वारा आयोजित दस हजार एहपियों के निर्मार के तहत सीबियों के संगठन के रास्टिय संब्यलन पर आधारित ये रेडियो रिपोर्ट संपन होती है स्वर शशी कपूर प्रस्तुत करता शिवनन दनलाल एक सवाल जो सबसे मुर्भूत है और जो इस रेडियो रिपोर्ट के तुरंत बाद आपसे पूछना था और मैं बता दूं कि ये भी काफी जुड़ा हुआ है क्योंकि सिर्फ खेती ही नहीं हम जब यहां बात करते हैं तो मिट्टी का चैन जब हम करते हैं तो बहुत सारे स कैसी होने चे इसका जलवायू परिवर्तन से कितना संबंद आप पाते हैं देखे जलवायू परिवर्तन की वज़ा से जो हमारी मिट्टी है उसमें जो जैविक कार्बन की मातरा है उसमें बहुत कमी हो रही आपका तापमान बढ़ने से जो आपका कार्बन है वो ब्रिदा जो हम कहते हैं ना कि और गयानिक कुछ भी जैसे हम गोबर की खाद है सडाओ का गोबर या बायो फर्टलाइजर या कुछ ऐसी चीजों का अगर हम प्रियोग करें तो इससे आपके जो मिट्टी की जो मृदा की जो गुनवत्ता है उसमें बहुत सुधार होगा तो आपको बहुत जुरूरत है कि अगर जलवायो परिवर्टन के जो दुश प्रभावों को मिट्टी पर आपको कम करना है तो आपको अपने जो गुनवत्ता बनाए रखनी है तो आपको इस तरह के संसादन आपको जो उर्वरक है उसमें बदलाव लाना पड़ेगा आप सि जुड़े हैं बात कर लेते हैं हेलो मेरा नाम है जी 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 हमारा आप कमेंटरा ले है जी आप फोड़ा आप पर्चा बनवाया करिए उसे लोगों को चांतारी दिया करिए और यहां पर आपको व कि यहां लाना आप की घल वद्योगी मुझान के भारत सरकार के कितने सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें कितने साड़रे कमें जो खेतों में जाके ईकिसानों के पास पास जाके इसके वारे में सूचना दी जाती है जलवायु परिवर्तन के प्रकोपों से निसार पासके तो इसके बारे में समय समय पर समय समय पर प्रोग्राम करते हैं अलग जाके खेतों में किसानों के साथ में विलिजिस में जाकि कारेक्रम किये जाते हैं ताकि सब को इसके बारे में बता सके एक्स्टेंशन जो हमारे वर्कर्स हैं तो उनके थुरू ये सब कारेक्रम उन तक पहुचाए जाते हैं किशिय विज्ञान केंदर में भी ये लोग प्रोग्राम लगाते हैं जिससे की इसके बारे में जारी शूचनाओं का आदन प्रदान किया जाताओ कुछ ऐसा किया जाता हो विभागियस तर पर देखिए ज्यादा तो इसके बारे मुझे नहीं पता लेकिन यह है कि जैसे आपको पता है मौसम की सूचना है वो जो हमारे सारे किसानों को किस तरह से आपका किस दिन बारिश आनी है तो यह सारी सूचनाय तो रोज के रोज दी जाती है, उसके बारे में बताय को कीट का आने वाला है बही को टमाम जानकार इज़ता आपने कहा विस्तार ने देशाले है विस्तार जो भी गतिविदिया है उसमें है और हर जिले में क्रिशी विग्यान केंद्र है करिशी विग्यान केंद्र से जो वहाँ की लोकल NGO's है जुड़ी हुई है वो उन NGO's को समय समय पर वो प्रोग्राम लगाते रहते हैं और सारा विस्तार में बताते भी रहते हैं डॉक साब काफी महत्वपूर्ण ये जानकारी रही और काफी इस पर हमने लगबग बात भी की है डॉक्टर आरती भाटिया का एक बार फिर से धन्यवाद करना चाहूंगा और नीलम और रजत को दीजे कारिक्रम संपन्न करने की हैं हनुमती इससे पहले बता दूँ कि कल पसल के रंग किसान के संग कारिक्रम में आप सुनेंगे कम अवधी और अधिक लाब वाली सबजीों पर हमारा विशेश कारिक्रम फिलाल दीजे हम दोनों का इजाज़त फिर मिलेंगे नमस्कार इस कारिक्रम की प्रायुजक थे क्रिशी एवं किसान कल्यान मंत्रा ले भारत सरकार ऐसी नहीं नहीं तरकीबे अब हमको है चन्नी लक्ष हमारा हर किसान की आंबनी दुगनी ऐसी नहीं नहीं तरकीबे अब हमको है चन्नी